Hello everyone, welcome back to today's video. आज की वीडियो में हम बात करेंगे माइनिंग के बारे में। तो काफ़ी सारे लोग 2011, 2012 की स्टोरीज सुनते हैं जहाँ पे लोग अपने LAPTOP से bitcoin माइन किया करते थे एंड दो से तीन bitcoin daily तक के रिवॉर्ड्स वहाँ पे निकाल पाते थे। तो अभी भी लोग सोचते हैं कि हमारे LAPTOP इतने एडवांस हो गए हैं दस सालों में, तो क्या हम अपने LAPTOP से bitcoin माइनिंग नहीं कर सकते या अपने पीसी से bitcoin माइनिंग नहीं कर सकते? तो इसी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए हमने आज की वीडियो बनाई है कि how to set up bitcoin mining on your own computer and वो भी जस्ट फाइव मिनट्स में। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एकदम ड्रैग एंड ड्रॉप सोल्यूशन है। तो आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, देन आप आंसर कर सकते हो क्वेश्चन को कि क्या हम अपने LAPTOP से bitcoin माइन कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन की साइड एंड देखते हैं कि कैसे आप ये सेटअप कर सकते हैं। सो स्टेप्स बहुत सिंपल है। नीचे मैं Nicehash डॉट कॉम का लिंक आपको दे दूंगा, आपको उस वेबसाइट पे जाना है और रजिस्टर होना है। अपना ईमेल, अपना पासवर्ड आप यहाँ पे एंटर करिए और यहाँ पे एक अकाउंट बना दीजिए। एक बार आपका अकाउंट बन जाए तो लॉगिन करोगे तो आपके पास कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। ये डैशबोर्ड में कुछ खास आपको शायद समझ ना आ रहा हो तो आपको ये सब नहीं देखना है, डायरेक्ट जाइए और सीधा माइनिंग वाले बटन पे क्लिक करिए। माइनिंग वाले बटन पे आप जाओगे तो यहाँ राइट साइड पे डाउनलोड का ऑप्शन होगा, इस पे जाइए एंड अपने पीसी के कॉन्फ़िग के हिसाब से माइनर को डाउनलोड कर दीजिए। मोस्ट लोगों के लिए सेकंड नंबर का माइनर वर्क करेगा तो मैं उसी को डाउनलोड करके सेटअप बता देता हूँ। एक बार आपका डाउनलोड हो जाए तो आप Nicehash Miner के सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करिए अपने विंडोज़ पीसी में। यहाँ पे टर्म्स को एक्सेप्ट करना है, फिर रन करिए Nicehash Miner को। आपसे लॉगिन के लिए पूछेगा तो सीधा लॉगिन आप यहाँ पे करिए and after a few more installation steps आपका माइनिंग का रिग सेटअप हो जाएगा। अब यहाँ पे आप डायरेक्टली स्टार्ट माइनिंग पे क्लिक करके माइनिंग स्टार्ट कर सकते हो। एकदम इंस्टॉल होते ही माइनिंग स्टार्ट नहीं हो जाएगी, पहले ये अराउंड 10 से 15 मिनट लेगा आपके सिस्टम के हार्डवेयर को बेंचमार्क करने के लिए। तो यहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हो डैशबोर्ड में कि कितनी एक्टिव रिग्स हैं आपकी। माइनिंग में जाके देख सकते हो कि आपका वर्कर कैसे काम कर रहा है, कौन-कौन से हार्डवेयर को वो यूज़ कर रहा है, कितना उनका टेम्परेचर चल रहा है एंड सो ऑन। अब यहाँ पे माइनिंग का प्रॉफिट भी आपको दिखाता है। यहाँ पे एक एरिया है जहाँ पे एवरेज रेट प्रॉफिटेबिलिटी दिखा रहा है, आप bitcoin या फिर यूरो में इसको देख सकते हैं एंड यहाँ पे डायरेक्टली भी देख सकते हैं कि करंट प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है। नाउ इस सिस्टम की पूरी बेंचमार्किंग का मैंने वेट किया है एंड मैं आपको बता देता हूँ कि मेरा पीसी का स्पेक्स कितना है। तो I have thirty two G B RAM, Intel का प्रोसेसर है and thirty seventy T I graphic card है। इसके बावजूद भी मैं यहाँ पे एक दिन में दो या तीन डॉलर से ज़्यादा का bitcoin माइन नहीं कर सकता हूँ। इसका मतलब क्या है कि even with a strong PC मैं यहाँ पे माइन नहीं कर पा रहा हूँ, तो अपने LAPTOP के साथ भी आप यहाँ पे माइन नहीं कर पाओगे, इतना नहीं माइन कर पाओगे कि आप अच्छा पैसा कमा सको। स्टिल अगर आपको करना है माइन तो आप कर सकते हो, लेकिन I will recommend कि आप अपने LAPTOP या पीसी जिसमें माइन करने की सोच रहे हो उसको वेल वेंटिलेटेड रखो, क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई हो जाते हैं and in the long run आपके हार्डवेयर को ज़्यादा डैमेज होता है compare to what you have earned. तो इसीलिए ज़्यादातर लोग ASIC Miner का इस्तेमाल करते हैं। एंड अगर आप चाहते हो कि ASIC Miner को भी हम कवर करें कि किस तरीके से उसका bitcoin माइनिंग में यूज़ होता है, तो do let me know down in the comment. बाकी I won't recommend anybody to use their PC और LAPTOP टू माइन। बाकी आपका कंप्यूटर आपकी मर्जी। Thank you for watching, make sure to hit the like button, subscribe for more such videos and I will see you in the next one.
बजे रिपीट पे बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो में बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ आज कश तुझको दूं पहला पफ मैं ले लूं चाहता मुझको खून बचले बेटा।